3 जून से 9 जून 2024 ये सात दिन कन्या राशि के लोगों के लिए कैसे होने वाले हैं। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी जून माह के इस सप्ताह के कन्या राशिफल के बारे में। जून महीने का पहला सप्ताह भी आप कह सकते हैं और ये जो पहला सप्ताह है यह ग्रह नक्षत्रों के लिहाज से बेहद शुभ होने वाला है, क्योंकि इस सप्ताह में कई ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा, कई तरह के योग बनेंगे जो आपके लिए काफ़ी फायदेमंद रहेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले बस छोटा सा निवेदन है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जाएं। देखिए, इस सप्ताह की जैसे ही शुरुआत होगी, तीन जून का दिन है, तो देवगुरु बृहस्पति जो अभी तक अस्त अवस्था में थे वो वृषभ राशि में उदय हो जाएंगे और सप्ताह की शुरुआत में ही चंद्रमा भी वहां विराजमान है और चंद्र के साथ युति करके गजकेसरी राजयोग के साथ इस सप्ताह की शुरुआत होगी। दूसरी तरफ आप ये भौतिक सुख सुविधा के स्वामी जो हैं आपके शुक्र ग्रह, जो धन के कारक हैं, जो भौतिक सुखों के कारक हैं, ये भी मिथुन राशि में गोचर कर जाएंगे और गुरु सूर्य बुध की युति एक साथ हुए, साथ में यूरेनस को भी ले लेते हैं, चतुर्ग्रही योग का निर्माण कर दिया, बुधादित्य योग भी बन गया, तो ये शुभ फाई शुभ फलदायी योग आपके लिए बन गए। अब ये ग्रह नक्षत्रों का जो प्रभाव हो गया, ये विशेष रूप से कन्या राशि के लोगों के लिए बहुत ही शुभ रहेगा और किस तरह के रिजल्ट देगा आपको, चलिए जानते हैं। तो देखिए, कन्या राशि की मैं बात कर रही हूँ इन सात दिनों की। आप इस महीने अगर अपने करियर को देखें तो आपका जो पेशेवर जीवन है बहुत आकर्षण है, मजबूत सार्वजनिक छवि, बेहतरीन बातचीत की कला के साथ इस महीने की शुरुआत होगी। और महीने की शुरुआत से ही, यानी कि सप्ताह की शुरुआत से ही कन्या राशि के लोगों के लिए जैसे ही सप्ताह शुरू होगा, शुरुआत से ही ये आपके लिए छोटी-छोटी यात्राओं का योग बनाएगा। शिक्षा के लिए ये बहुत अच्छा रहेगा, आपको आध्यात्मिकता से जोड़कर रखेगा, यानी आप आध्यात्मिकता की तरफ ज़्यादा आकर्षित हो सकते हैं, रुझान बढ़ सकता है और मान्यताओं और सांस्कृतिक परंपराओं को समझने में आपको रुचि मिलेगी। साथ ही आप अपनी रुचि के क्षेत्र में ज़्यादा से ज़्यादा ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं, आनंद की प्राप्ति कर सकते हैं। कार्यस्थल पर अगर देखें तो देखिए, दूसरों के विचारों के प्रति खुले रहना आपके लिए महत्वपूर्ण है। किसी भी चीज़ को लेकर कोई भी बात हो, जिद्दी नहीं बनना है, चाहे आपका कामकाज से जुड़ा हुआ हो या आपके रिश्ते हो, कोई भी बात हो, जिद्दी ना बने। काम का प्रेशर थोड़ा बढ़ सकता है, काम का प्रेशर थोड़ा ज़्यादा रह सकता है। ऐसे में आप हो सकता है कि अपने काम के अलावा किसी और चीज़ को टाइम ना दे पाएँ।
और उस सब इस काम चीज़ के काम काज के मामले में थोड़ी यात्रा भी करनी पड़ जाए, तो आपको बस थोड़ा सा ध्यान रखना है। घर पर आपके भाई हैं, बहन हैं, उनके साथ अच्छे वार्तालाप रखें, किसी नोकझोंक की स्थिति भी बन सकती है। तो जितना अधिक आप अपने पारिवारिक मामलों में लचीलापन दिखाएंगे, समझदारी दिखाएंगे, उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से दोनों ही तरीके से आप अच्छे रहेंगे। देखिए, शनि कहाँ है? छठे भाव में, जो आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा है। कोई बड़ी बीमारी नहीं परेशान करेगी, स्वास्थ्य का आनंद ले पाएंगे आप। अच्छी चीज़ों का खान पान रखेंगे तो और ज़्यादा अच्छा रहेगा। हाँ, ऐसा ज़रूर हो सकता है आपके भाई बहन आपसे थोड़ा बहुत धन उधार मांग ले, आप उनकी मदद कर सकते हैं। आप इस समय अवधि में देखिए, अगर राहु को देखें तो आपके सातवें भाव में है राहु, तो थोड़ी बहुत परेशानियां दे सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि परेशानियां जाएंगी नहीं। आपको अपने जीवन में कई अच्छे समाचार भी देखने को मिलेंगे, काफ़ी अच्छा समाचार आपको देखने को मिलेगा जो आपको खुश कर देगा। आप अपने दोस्तों के साथ भी काफ़ी एंजॉय कर पाएंगे, दोस्तों के साथ मौज मस्ती पार्टी करते हुए, खुशी मनाते हुए भी दिखाई देंगे, क्योंकि राहु अगर सप्तम में है तो ज़रूरी नहीं आपके लिए परेशानियां ही होंगी। परेशानी आए ना आए, खुशी ज़रूर आएगी। अगर आप कोई अल्कोहल वगैरह लेते हैं तो उसको अवॉइड करने की कोशिश करें, क्योंकि ऐसा ना हो जाए मौज मस्ती के चक्कर में आपकी छवि खराब हो जाए, तो उस चीज़ का ध्यान रखें बस। ऐसा होता है तो शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी, तो थोड़ा सा ध्यान रखें बस। आपका ऑफिस है, आपका दफ्तर है, वहाँ आप अपने बातचीत के अच्छे, अच्छी बातचीत रखेंगे, अच्छे अपने संचार को रखेंगे तो काफ़ी अच्छा फ़ायदा होगा। और इस दौरान कोई नए और महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट की जिम्मेदारी आपको दी जा सकती है। परिणाम स्वरूप इस समय आप दोनों ही, दोनों ही चीज़ों में अच्छे कार्य करेंगे। आप अपने रिश्तों में हर एक गिले शिकवे को भूल सकते हैं, लक्ष्य की प्राप्ति की तरफ बढ़ सकते हैं। और साथ ही इस राशि के जो स्टूडेंट्स हैं उनकी अगर देखें तो आपके लिए ये समय सबसे ज़्यादा अनुकूल है, क्योंकि ये समय आपको खुद को शिक्षा के प्रति सतर्कता बरतने का है कि आप जितना सतर्कता बरतेंगे उतनी ज़्यादा अनुकूल रिजल्ट आपको प्राप्त हो पाएंगे। काफ़ी शुभ है, लाभप्रद है, शुभ समाचार भी है, सभी क्षेत्रों में आपको अनुकूलता भी बन जाएगी, उन्नति के अवसर भी प्राप्त हो जाएंगे। जिन कामों को आप सोच कर चलेंगे उन कामों को पूरा कर पाएंगे बहुत उत्साह के साथ। पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जी बड़ी अच्छी रहेगी। अगर आप ऐसे कामों से जुड़े हैं ना, कमीशन मिलता है जहाँ कॉन्ट्रैक्ट पर काम करते हैं, तो उन लोगों के लिए ये सप्ताह काफ़ी ज़्यादा शुभ रहेगा। ये आप नौकरी पेशा जो व्यक्ति हैं और मनचाहा पद प्राप्त करना चाहते हैं, प्रमोशन का वेट कर रहे हैं, जो लोग प्रमोशन का वेट कर रहे हैं उनका प्रमोशन हो सकता है। आपके कार्यक्षेत्र में आपके सीनियर हो गए, आपके जूनियर हो गए, बड़े अच्छे से मेहरबान होने वाले हैं। और अगर आप काफ़ी समय से जॉब की तलाश में, बेहतर आ, बेहतर नौकरी की तलाश में थे, तो समझ लीजिए ये सप्ताह आपकी उस तलाश को पूरा कर देगा, यानी कि आपकी उस मनोकामना को पूरा कर देगा। अब अगर हम बात करें विदेश की, तो देखिए विदेश में जुड़े हैं, विदेश से जुड़े करियर कर, से जुड़े हैं, कारोबार से जुड़े हैं विदेश से, तो ये समय आपके लिए बहुत अच्छा है। अगर आप अपने विदेश जाने का प्रयास भी कर रहे हैं ना, काम को फैलाने का भी प्रयास कर रहे हैं, तो उनके लिए भी ये सप्ताह काफ़ी शुभ समय लेकर आया है। मैं आपको बता दूं, सप्ताह के अंत तक आपको बहुत ही ज़्यादा शुभ समाचार देखने को मिलेगा। और अगर जाना चाहते हैं बाहर तो वहाँ जाने के योग भी बनेंगे। व्यवसाय करने वालों के लिए अच्छा है, जो यहाँ भी कारोबार करते हैं उनके लिए भी अच्छा है। अपने रिश्ते नातों को अच्छे से लेकर चलेंगे। अपने परिजन जो हैं, अगर आप अगर आप प्रेम संबंध में हैं और अपने परिजनों के सामने अपने प्रेम संबंधों को आप जाहिर करना चाहते हैं, तो हो सकता है कि आपके प्रेम को स्वीकारता मिल जाए और उस पर विवाह की मोहर लग जाए। लेकिन ये कब होगा? प्रयास करने से, इस बात को आगे लेकर चलने से। घर परिवार में सुख शांति बनी रहेगी। घर परिवार में सुख शांति बनी रहेगी तो चीज़ें ज़्यादा आसान दिखाई देंगी, क्योंकि जब सुख शांति रहेगी तभी तो चीज़ों की तरफ काम आगे बढ़ा जाएगा। तो बस शांत रहकर चीज़ों की तरफ काम करना है, अपने हर एक चीज़ को पूरा करते हुए चलना है, हर एक काम को पूरा करते हुए चलना है। इस दौरान आप अपने व्यवहार पर जितना अच्छा कोशिश करेंगे अपने व्यवहार को अच्छा रखने की, उतना ज़्यादा अच्छा आपके लिए रहेगा। और कुछ एक्स्ट्रा आपको काम भी दिया जा सकता है, ऐसा भी रह सकता है। सबसे ज़्यादा महिलाओं की अगर कहें तो नौकरी पेशा महिला हैं, उनको काम और घर के बीच संतुलन बनाने में थोड़ी दिक्कतें हो सकती हैं, तो वो थोड़ा सा उनको ज़्यादा मेहनती काम हो जाएगा। अब उपाय की बात कर लेते हैं, क्या उपाय आपको करना चाहिए। एक तो जब भी आप अपने घर से किसी महत्वपूर्ण काम के लिए बाहर निकलें तो चीनी मिला हुआ एक गिलास पानी पीकर निकलें, तो वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, अच्छे रिजल्ट देगा। और और क्या करना है, एक आपको क्या करना है कि ओम नमो नारायण इस मंत्र का जप करें प्रतिदिन सुबह को 21 बार, बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें।